हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग Geography की क्लास करने वाले हैं। आपको शेड्यूल मिल चुका है और चलिए शेड्यूल का भी डिस्कस कर लेते हैं क्लास शुरू करने से पहले। शेड्यूल आपके पास आपके सामने में है, जो Polity की क्लास है। Polity की क्लास जो हो रही है, Polity की क्लास जो हो रही है यह मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को, और जो Geography की क्लास हो रही है यह सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को हो रही है। तो आज जो है, आज सोमवार है, आज Geography की क्लास होगी और Geography का जो एक चैप्टर है, जो पहला चैप्टर है वह कंप्लीट हो चुका है, उसका क्वेश्चन आंसर भी मैंने करवा दिया है। तो आप भी, आप जितने भी बच्चे 2024 में बोर्ड का एग्जाम देंगे, 2024 में जो भी बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं और जिनका सब्जेक्ट Geography है और उनका माध्यम हिंदी होना चाहिए, सब्जेक्ट Geography, सब्जेक्ट Geography और जो माध्यम है हिंदी मीडियम से होनी चाहिए, इंग्लिश मीडियम से नहीं, क्योंकि मैं हिंदी मीडियम वाले को पढ़ा रहा हूँ। तो हिंदी माध्यम से चाहे वो किसी स्टेट बोर्ड के हो, जिनका माध्यम हिंदी होगा, उन सभी बच्चों के लिए ये सेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इससे पहले एक चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, साथ ही साथ उसका क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट हो चुका है। मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का सेशन लिया है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का सेशन मैंने नहीं लिया है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर के तीन से चार क्वेश्चन हैं जो रिपीटली बार बार पूछे गए हैं, तो इसके लिए एक अलग से क्लास लेना समय को व्यर्थ करना होता है, इसलिए मैंने ये क्लास नहीं लिया, बल्कि ये क्लास मैं रिकॉर्ड करके डाल दूंगा और जब मैं ये क्लास रिकॉर्ड करके डाल दूंगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा TELEGRAM ग्रुप पे। और साथ ही साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको उस समय भी नोटिफिकेशन मिल जाएगा और साथ ही साथ PLAYLIST में भी मैं इसको डाल दूंगा। तो आपको, आप समझ गए होंगे कि मैंने क्यों नहीं डाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का सेशन। आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर टू, जिसका नाम है, चैप्टर टू है जिसका नाम है विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व और वृद्धि। ये विश्व की जो जनसंख्या है, जो लोगों की संख्या है, इसका वितरण कैसा है, कैसे ये बहुत ही कम जगहों में काफी ज्यादा लोग रहते हैं और बहुत ज्यादा जगहों में काफी कम लोग रहते हैं, इसके क्या रीजन है, इस सब के बारे में पढ़ेंगे। इनका घनत्व, जनसंख्या घनत्व से क्या तात्पर्य होता है और जनसंख्या का जो वृद्धि होता है यह क्यों होता है, घटता बढ़ता है, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो थोड़ा सा ओवरव्यू करते हैं इस चैप्टर में कि इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने क्या क्या वाले हैं, इस अध्याय में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं। इस अध्याय में हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर दो आपको दिख रहा होगा, जिसका नाम है विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व एवं वृद्धि। जनसंख्या, इसकी परिभाषा हम देखेंगे कि जनसंख्या क्या होती है, जनसंख्या वितरण क्या होता है, इसका भी परिभाषा हम लोग देखने वाले हैं।
विश्व में जनसंख्या वितरण के क्या प्रारूप हैं, इसके बारे में भी हम लोग देखने वाले हैं। यानी कि कहीं पे कम जगहों में अधिक जनसंख्या बसी हुई है, कहीं अधिक जगहों में कम जनसंख्या बसी हुई है, इसके क्या क्या रीजन है, उस सबको इस जो ये टॉपिक है जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, इसमें देखने वाले हैं। जनसंख्या घनत्व क्या होता है, इसके बारे में भी बात करेंगे। जनसंख्या वृद्धि घनत्व क्या होता है, इसके बारे में भी बात करेंगे। जनसंख्या परिवर्तन के क्या क्या घटक हैं, क्यों जनसंख्या परिवर्तित होती है, जनसंख्या घटती है, जनसंख्या बढ़ती है, लोगों की मृत्यु होती है, बच्चों का जन्म होता है, तो ये सब जनसंख्या परिवर्तन होता है। तो इसके घटक कौन कौन से, कौन कौन से कंपोनेंट है, इसके बारे में देखना है। ये जितने भी टर्म है आपको ये सब मैं चैप्टर के अंदर क्लियर करूंगा, इसलिए घबराइएगा नहीं, जुड़े रहिए हमारे साथ। जब चैप्टर खत्म होगा या जो टॉपिक खत्म होगा उसके बाद आपको समझ में आएगा कि नहीं, जो भी वर्ड हैं, जो भी डिफिकल्ट शब्द हैं, उस शब्द को मैं यहाँ पे आसान करके एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। उसके बाद है जननांग, जनांकिकीय प्रभाव संक्रमण, ये क्या होता है, ये भी चैप्टर के अंदर ही बात करने वाले हैं हम लोग। सबसे लास्ट में बात करेंगे, सबसे लास्ट क्लास में, जो चैप्टर का सबसे लास्ट क्लास होगा उसमें बात करेंगे। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि इस चैप्टर के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है। सबसे पहले जनसंख्या की परिभाषा क्या होती है ये देखते हैं। मान लीजिए कोई एक क्षेत्र है, ठीक है, कोई एक क्षेत्र है, यह क्या है, क्षेत्र ए है, यह क्षेत्र ए है। इस क्षेत्र में जो भी लोग होंगे उनकी जो संख्या होगी, लोगों की जो संख्या होगी वही जनसंख्या कहलाएगा। और ये बात यहाँ पे लिखी गई है कि किसी दिए गए क्षेत्र में लोगों या जीवों की जो कुल संख्या होती है वही जनसंख्या होती है, या फिर देश, राज्य, स्थान आदि में बसे लोगों की संख्या या आबादी, उसी को जनसंख्या कहते हैं। जनसंख्या शब्द समझिए, जन संख्या, जन का अर्थ हो गया लोग, और संख्या यानी कि संख्या से रिलेटेड कितने नंबर से कितने आ, कितने लोग रह रहे हैं। तो किसी भी क्षेत्र में जो लोगों की संख्या होती है वही उस क्षेत्र की जनसंख्या कहलाती है। आई होप आपको ये जो डेफिनेशन, ये परिभाषा आपको समझ में आ गई होगी। और बहुत ही आसान है, कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है। अब हम लोग जनसंख्या वितरण की परिभाषा देखते हैं। वितरण का क्या अर्थ होता है? बटा हुआ या बांटना, ऐसे भी कह सकते हैं, जो वितरित किया जाता है। जैसे स्कूल में टॉफी का वितरण होता है, प्राइमरी और मिडिल स्कूल में मिड डे मील का वितरण होता है। तो क्या है उस संदर्भ में अगर हम बात करें कि मतलब मिड डे मील का जो वितरण होगा प्राइमरी और मिडिल स्कूल में, तो जो बच्चे होते हैं वन टू फाइव के, उनको कम खाना दिया जाता है, और जो सिक्स टू एट के बच्चे होते हैं उनको ज़्यादा खाना दिया जाता है। यानी कि यहाँ जो मिड डे मील का वितरण है यह कहीं ना कहीं असमान है, जो खाना है उसका वितरण है असमान है, लेकिन खाने का वितरण किया गया है। उसी प्रकार अगर हम जनसंख्या के संदर्भ में देखें तो जो पृथ्वी है पृथ्वी है, इस पे जहां जहां लोग रहते हैं, मान लीजिए इस क्षेत्र में लोग रह रहे हैं, इस क्षेत्र में लोग नहीं रह रहे हैं, फिर यहाँ पे पूरा लोग रह रहे हैं, तो पृथ्वी के भूभाग पर जिस प्रकार से लोगों का फैलाव है, जिस प्रकार से लोगों का फैलाव है, उसी को जनसंख्या वितरण कहा जाता है। यानी कि जनसंख्या कहाँ कहाँ अवस्थित है, लोग कहाँ कहाँ पृथ्वी पर रह रहे हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो फिर से देखिएगा और फिर ना आए तो कमेंट जरूर करिएगा। अब हम लोग देखने वाले हैं कि विश्व में जनसंख्या वितरण का प्रारूप कैसा है। विश्व में जनसंख्या जो है असमान है, जनसंख्या का वितरण असमान है, ये मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। असमान रूप से वितरित है, समान नहीं है, यानी कि कुछ ऐसे क्षेत्र है जहाँ पे बहुत ज्यादा लोग रह रहे हैं, कुछ ऐसे क्षेत्र है जहाँ पे बहुत ही कम लोग रह रहे हैं या नहीं रह रहे हैं, इसलिए जनसंख्या का वितरण जो है विश्व में यह असमान है। डॉक्टर जॉर्ज बी क्रेसी, इन्होंने एशिया के संदर्भ में क्या कहा था कि एशिया में बहुत अधिक स्थानों पर कम लोग रहते हैं और कम स्थानों पर बहुत अधिक लोग रहते हैं, और यह सिर्फ उन्होंने एशिया के बारे में ऐसा कहा था, लेकिन यह पूरे विश्व के लिए सामान्य रूप से यही कथन सत्य होता है कि विश्व की जनसंख्या का 90% यानी कि विश्व में जितनी जनसंख्या है उसकी 90% जो आबादी है ल-, केवल लगभग 10% स्थल भाग में निवास करती है, मात्र 10% स्थल में निवास करती है 90% जनसंख्या। और विश्व की 10 सर्वाधिक आबादी वाले जो देश हैं इनमें विश्व की 60% जनसंख्या निवास करती है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे जनसंख्या का जो वितरण है यह कहीं ना कहीं असमान है, एक रूप नहीं है, समान नहीं है। इसके पीछे कई रीजन है, इसको हम बाद में डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ा सा हम चार्ट के माध्यम से समझेंगे कि जो जनसंख्या का वितरण है सबसे ज्यादा कहाँ पे, चीन में। अभी हालांकि भारत हो गया है लेकिन डेटा अपडेट नहीं हुआ, इसलिए हमारे पास जो डेटा है अभी चीन का सबसे पहले स्थान पे है, उसके बाद भारत है, फिर संयुक्त राज्य अमेरिका, फिर इंडोनेशिया, पाकिस्तान, ब्राजील, नाइजीरिया, बांग्लादेश, रूस और मैक्सिको। इन 10 देशों में से 6 ऐसे देश हैं जो सिर्फ और सिर्फ एशिया के देश हैं, जैसे चीन, भारत, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, ठीक है, बांग्लादेश और ये रूस। रूस एशिया और यूरोप दोनों महाद्वीप महाद्वीप में आता है, लेकिन हम अभी एशिया के पर्सपेक्टिव से बात करें तो इन जो देश हैं, ये जो देश हैं, इसमें से 6 देश जो हैं एशिया महाद्वीप के हैं।
और आपको, और ये जो दोनों देश है, चीन और भारत, ये दोनों मिलाकर लगभग विश्व की जनसंख्या का सैंतीस से अड़तीस परसेंट जनसंख्या यहाँ पे निवास करती है। टोटल विश्व में जितनी जनसंख्या है उसका सैंतीस से अड़तीस प्रतिशत जनसंख्या चीन में निवास करती है और भारत में निवास करती है। तो जनसंख्या का वितरण आप देख सकते हैं कि बहुत ही असमान होता है। इसके बार बार मैं कहता हूँ, इसके रीजन पे बाद में फोकस करेंगे। तो सिर्फ एशिया महाद्वीप की बात करें तो दुनिया की करीब 60 प्रतिशत जनसंख्या रहती है, जिसमें से एशिया में चीन और भारत, इंडिया को मिलाकर ही लगभग 38 परसेंट जनसंख्या रहती है, अड़तीस परसेंट आबादी रहती है यहाँ पे। वहीं यूरोप की बात करें तो 9.6 परसेंट, अफ्रीका की बात करें तो 7.2 परसेंट, ये सभी के सभी क्या है, महाद्वीप है। लैटिन अमेरिका और कैरेबियन, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन दक्षिणी दक्षिणी अमेरिका के महाद्वीप है, दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप में है। और यह जो कैरेबियन है यह कैरेबियन सागर के आसपास के देश हैं। तो इनकी जो विश्व में जनसंख्या का इनकी जो भागीदारी है कि 8.4 प्रतिशत है। वहीं उत्तरी अमेरिका की बात करें तो 4.7 परसेंट है। और ओशिनिया की बात करें यानी कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप और उसके आसपास के जो देश हैं, या दूसरे शब्दों में इसको ऐसे कहें कि एशिया और अमेरिका महाद्वीप के बीच का जो क्षेत्र है इसको ओशिनिया कह सकते हैं। इसकी जो, जो इसका जो यहाँ पे जो जनसंख्या रहती है विश्व की, यह 0.6 परसेंट रहती है। वहीं पे जो जनसंख्या घनत्व है यह भी असमान है, इसके भी बहुत सारे रीजन है, ये ये सब हम लोग बाद में देखेंगे। यहाँ पे जो महाद्वीप में विश्व की जनसंख्या का वितरण कैसे है ये दिखाया गया है। एशिया में उनसठ दशमलव पाँच प्रतिशत, अफ्रीका में, उत्तरी अमेरिका में चार दशमलव सात परसेंट, दक्षिणी अफ्रीका में, दक्षिणी अमेरिका में एट पॉइंट फोर परसेंट आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, मैंने बताया। यूरोप में 9.6 परसेंट और अफ्रीका में 17.2 परसेंट है। ओरिनेशिया का यहाँ पे जिक्र नहीं किया गया क्योंकि आबादी बहुत ही कम है वहाँ की। तो आई होप आपको इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं, जनसंख्या घनत्व क्या होता है। मान लीजिए कोई क्षेत्रफल है, कोई एरिया है, ठीक है, यह एरिया है, यह क्षेत्र है, यह क्षेत्र एक्स है, ठीक है। इस क्षेत्र में जो लोग रहते हैं उनकी संख्या, लोगों की संख्या और इस क्षेत्र का जो क्षेत्रफल होगा, इस क्षेत्र का जो क्षेत्रफल होगा, शायद आपको नहीं दिख रहा होगा, मान लीजिए यह एक क्षेत्र है एक्स, इस क्षेत्र में लोगों की जो संख्या होगी वह, और इस क्षेत्र का जो क्षेत्रफल होगा।
इस दोनों का जो अनुपात है, यानी कि लोगों की संख्या और क्षेत्रफल का जो अनुपात है, इसे ही जनसंख्या घनत्व कहा जाता है और यह प्रति वर्ग किलोमीटर में लिखा जाता है या प्रदर्शित किया जाता है प्रति वर्ग किलोमीटर में। इसका जो आ, इसका जो फॉर्मूला है, यह जनसंख्या घनत्व का फॉर्मूला प्रदेश की कुल जनसंख्या डिवाइडेड बाय प्रदेश का कुल क्षेत्रफल। मान लीजिए जो क्षेत्र हमने एग्जाम्पल लिया, क्षेत्र एक्स जो हमने एग्जाम्पल लिया, वहां की जो कुल जनसंख्या है, वहां की कुल जनसंख्या जो है यह बीस हजार है, सपोज that बीस हजार है, और कुल क्षेत्रफल जो है, कुल क्षेत्रफल है यह एक हजार किलोमीटर है, ठीक, एक हजार किलोमीटर स्क्वायर है। तो हम जनसंख्या घनत्व कैसे निकालेंगे? पॉपुलेशन डेंसिटी इसको बोलते हैं, पीडी कह सकते हैं, और पीडी मैं यहाँ पे पीडी शॉर्ट में लिख देता हूँ। पीडी हम कैसे निकालेंगे इसका? पीडी हम निकालेंगे प्रदेश की कुल जनसंख्या तो कितनी है, बीस हजार, बीस हजार, और प्रदेश का कुल क्षेत्रफल ये कितना है, एक हजार, तो तीन जीरो से तीन जीरो, यानी कि बीस व्यक्ति, बीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में, प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी कि एक वर्ग किलोमीटर में ये जो एक वर्ग किलोमीटर का एरिया होगा, ये भी एक किलोमीटर होगा और ये भी एक किलोमीटर होगा, तो एक वर्ग किलोमीटर का जो एरिया होगा इसमें बीस लोग रह रहे होंगे। हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग जो हमने एग्जाम्पल लिया, जो हमने समझने की कोशिश की है, जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह किसी देश का भी, भारत का भी निकाल सकते हैं। भारत की कुल जनसंख्या डिवाइडेड बाय भारत का कुल क्षेत्रफल, बिहार का निकाल सकते हैं, उसी तरह राजस्थान का निकाल सकते हैं, किसी डिस्ट्रिक्ट का भी निकाल सकते हैं आप, या अपने लोकल एरिया का भी निकाल सकते हैं इसी फॉर्मूले से कि आपके लोकल एरिया में प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने लोग रह रहे हैं, आपके डिस्ट्रिक्ट में, आपके जिला में प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने लोग रह रहे हैं, राज्य में कितने रह रहे हैं, देश में कितने रह रहे हैं, और इसी तरह संपूर्ण विश्व का भी जनसंख्या घनत्व निकाला जा सकता है इसी फॉर्मूले से। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। मैं बार-बार कहता हूं, अगर आपको समझ में ना आए तो आप, तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा कि इस टॉपिक पे, इस पॉइंट पे मुझे समझ में नहीं आया, मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। जो जनसंख्या घनत्व है, जो भी जनसंख्या घनत्व या जनसंख्या वितरण है, इसको कुछ ऐसे फैक्टर हैं जो प्रभावित करते हैं, उसी फैक्टर के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ये फैक्टर कौन-कौन से हैं जिससे जनसंख्या का घनत्व या जनसंख्या का वितरण प्रभावित होता है।
जनसंख्या का वितरण यह ना तो यह भी असमान है, वितरण भी असमान है और घनत्व भी असमान है। घनत्व भी अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग हो सकता है। कहीं पे 20 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो रह सकते हैं, कहीं पे 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रह सकते हैं, कहीं पे 500 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रह सकते हैं। वहीं जनसंख्या वितरण भी अलग-अलग है। एशिया में जनसंख्या अलग हो सकता है, अफ्रीका में अलग हो सकता है, यूरोप में अलग हो सकता है, ठीक। उसी प्रकार एशिया के अंदर जो देश हैं, जैसे चाइना में अलग हो सकता है, इंडिया में अलग होगा, बांग्लादेश में अलग होगा, पाकिस्तान में अलग होगा। तो ये सब जो अलग-अलग क्यों है, इसको कौन से ऐसे कारक है जो प्रभावित करते हैं, उसी के बारे में हम अब डिस्कस करने वाले हैं। जो कारक है ये तीन कारक है। पहला है भौगोलिक कारक, दूसरा है आर्थिक कारक और तीसरा है सामाजिक कारक। भौगोलिक कारक के अंतर्गत क्या-क्या आ जाएगा? भौगोलिक कारक के अंतर्गत आ जाएगा जल की उपलब्धता। जल की उपलब्धता यानी कि जिस क्षेत्र में लोग रहेंगे वहां पे जल, पीने लायक पानी, सिंचाई करने योग्य पानी है या नहीं है। उसके बाद जलवायु, वहां रहने लायक उपयुक्त जलवायु है या नहीं, काफी ज्यादा ठंड तो नहीं है, काफी ज्यादा गर्मी तो नहीं पड़ती है, ये सब भी देखना पड़ता है। उसके बाद भू आकृति, जो पर्वतीय इलाका होता है उसमें बहुत ही कम लोग रहना या बसना चाहते हैं। जो मैदानी इलाका होता है, उस जो पठारी इलाका होता है उसमें पर्वतीय इलाके की अपेक्षा थोड़ा सा ज्यादा लोग रहते हैं। वहीं जो मैदानी इलाका होता है ये सबसे सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र होता है। तो इसके भी कई रीजन है, इसके बारे में भी बात करेंगे। उसके बाद जो चौथा चौथा तत्व है मृदाएं। जो मिट्टी है यह भी कहीं ना कहीं फैक्टर है, यह भी कहीं ना कहीं एक कारक है कि अगर मिट्टी सही है तो वहां पे कृषि की जा सकती है, बहुत ही ज्यादा कृषि की जा सकती है, गहन कृषि जिसको कहते हैं। और कृषि होगी तो फसल का, फसल की पैदावार होगी जिससे लोग उसका उपभोग कर सकेंगे। तो भौगोलिक कारक के अंतर्गत ये कुल चार क्षेत्र हैं जिस पे ध्यान देना पड़ेगा कि जनसंख्या का जो वितरण है या जनसंख्या घनत्व का जो वितरण है यह कैसे भिन्न है और समान है। वहीं अगर बात करें आर्थिक कारक में, तो आर्थिक कारक में हो जाएगा खनिज। कहीं पे कौन सा खनिज कितनी मात्रा में उपलब्ध है और कौन-कौन सा खनिज है वो वहां पे रह रहे लोगों के लिए उपयोगी है या नहीं है, इस सब के बारे में भी बात करेंगे। वहीं पे जो नगरीकरण, नगरीकरण जो नगर होता है वहां पे गांव के अपेक्षा ज्यादा आमदनी होती है, रोजगार के अवसर होते हैं, लोग बेरोजगार कम होते हैं, तो यह भी एक फैक्टर है। और वहीं पे तीसरा जो है औद्योगिकरण।
औद्योगिकरण, उद्योग धंधे उस क्षेत्र में है या नहीं है। अगर उद्योग होंगे तो लोगों को रोजगार मिलेगा जिससे उनकी आजीविका अच्छे से चल सकेगी, वो अपना और अपने परिवार का ख्याल रख सकते हैं। तो कुल ये रीजन है जिसके बारे में हमें पढ़ना है एक एक करके। और सामाजिक सांस्कृतिक रीजन में कोई अलग से कुछ नहीं दिया गया है, बल्कि सामाजिक और सांस्कृतिक रीजन में किसी देश की संस्कृति, अगर किसी मान लीजिए कोई देश ए है यहाँ पे, ठीक है, कोई देश ए है और यहाँ पे देश बी है, देश ए की ए के लोगों को देश बी की संस्कृति अच्छी लगती है तो ये यहाँ पे चले जाएंगे, या देश बी के लोगों को देश ए की संस्कृति अच्छी लगती है तो ये यहाँ पे चले जाएंगे। इसी को हम विस्तार में पढ़ने वाले हैं आगे। तो I hope आपको इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। तो आज की क्लास जो है हम लोग यहीं पे रहने देते हैं। आज छोटी सी क्लास हुई लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास हुई है। अगली क्लास में हम थोड़ा सा कंटिन्यू करेंगे और जो क्लास का टाइम है ये टाइम भी हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे ताकि हम अपना SYLLABUS टाइम पे कंप्लीट कर पाएँ। ठीक है, तो सेशन कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। हमारे सेशन को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और ताकि आपको नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। और अगर नोटिफिकेशन के लिए भी आप हमारा TELEGRAM ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ जो मैंने बताया फर्स्ट चैप्टर का सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर मैंने नहीं करवाया है क्योंकि तीन चार क्वेश्चन ही है जो बार-बार पूछे जा रहे हैं, उसका मैं वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा और उसको भी TELEGRAM पे के माध्यम से, TELEGRAM के माध्यम से आप लोगों को नोटिफाई कर दूंगा, इसलिए आप TELEGRAM ग्रुप में जुड़ जाइए। मिलते हैं अपने अगले सेशन में। सेशन देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।